हमारे देश में अब लोग ऐसी कारों में ज़्यादा रुचि दिखा रहे हैं, जिनमें ज़्यादा स्पेस के साथ और कंफर्टेबल फील मिलती हो। इसलिए एमपीवी सेगमेंट, जिसे हम 7 सीटर कारें के तौर पर जानते हैं, की बिक्री में उत्साह देखा जा रहा है। अब तक मारुति सुजुकी की Ertiga Ertiga इस सेगमेंट में अग्रणी है। इस कार को ग्राहकों ने कीमत और माइलेज के मामले में बेहद पसंद किया है। इसे अभी तक किसी भी दूसरी कार के सामने टक्कर नहीं मिली है। लेकिन मार्केट में कुछ समय पहले आए एक 7 सीटर कार Ertiga के लिए खतरा बन रही है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं kia carens kia carens की। जून महीने में इसकी आठ यूनिट्स की बिक्री हुई है, जबकि पिछले साल जून में carens की सात हजार आठ सौ पचानवे यूनिट्स बिकी थी। यानी carens की सेल में दो फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। वहीं मारुति सुजुकी Ertiga की सेल में जून 2023 में 19 प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है। इस महीने में Ertiga की 8,422 यूनिट्स की सेल हुई है, जबकि एक साल पहले यानी जून 2022 में इसकी सेल 10,423 यूनिट्स थी। kia carens कंपनी ने डीजल और पेट्रोल दोनों इंजन वेरिएंट्स में पेश किया है। इसके 1.4 लीटर इंजन के साथ 6 और 7 सीटर विकल्प उपलब्ध हैं। गाड़ी के लिए आप ऑटोमेटिक और मैनुअल ट्रांसमिशन का विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ खास बात है कि kia carens को कंपनी ने कुल 21 वेरिएंट्स में पेश किया है। carens की कीमत की बात करें तो यह दस दशमलव चार पाँच लाख रुपये से शुरू होती है। इसका टॉप वेरिएंट अठारह दशमलव नौ चार लाख रुपये की एक्स शोरूम कीमत पर उपलब्ध है। kia carens की भरपूर सुविधाएं और एक्सटीरियर डिजाइन के कारण लोग इसे बड़े उत्साह से खरीद रहे हैं।